बिहार में महागठबंधन की सरकार है और नई सरकार के गठन के बाद नीतीश कैबिनेट का विस्तार भी हो चुका है। वहीं बिहार में महागठबंधन की सरकार बनने के बाद बिहार विधानसभा और बिहार विधान परिषद दोनों जगह बदलाव होना तय है। विधान परिषद में अभी सभापति के पद पर बीजेपी कोटे से आने वाले अवधेश नारायण सिंह हैं। महागठबंधन ने देवेश चंद्र ठाकुर को विधान परिषद के सभापति पद के लिए चयन कर लिया है। देवेश तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से चुनकर विधान परिषद में आए हैं। देवेश सीतामढ़ी के रहने वाले हैं और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के काफी नजदीकी माने जाते हैं। महागठबंधन की सरकार बनने के बाद मुख्यमंत्री ने अवधेश नारायण सिंह को कार्यकारी सभापति पद छोड़ने के लिए कहा था। जो सूत्र बता रहे हैं उसके मुताबिक संसदीय कार्य मंत्री विजय चौधरी ने अवधेश नारायण सिंह से भेंट की थी और सीएम के फैसले से उन्हें अवगत कराया, जिसके बाद अवधेश नारायण सिंह ने आग्रह किया था कि अगले साल होने वाले विधान परिषद के चुनाव तक उन्हें पद पर बने रहने दिया जाए, लेकिन नीतीश कुमार इसके लिए तैयार नहीं हुए। बाद में अवधेश नारायण सिंह मुख्यमंत्री आवास भी गए थे, सीएम से अपने फैसले की वजह भी बताई थी। उसके बाद मुख्यमंत्री विधान परिषद के 200 सत्र पूरा होने पर बनाए गए स्मृति स्तंभ का उद्घाटन भी किए। देवेश चंद्र ठाकुर इस कार्यक्रम में भी मौजूद थे। हालांकि अभी तक विधान परिषद के कार्यकारी सभापति अवधेश नारायण सिंह ने इस्तीफा नहीं दिया है और न ही विधानसभा अध्यक्ष विजय सिन्हा ने इस्तीफा दिया है, लेकिन सूत्र बता रहे हैं कि अवधेश नारायण सिंह इस्तीफा दे देंगे। वहीं बता दें कि बिहार विधान परिषद के नए सभापति का नाम लगभग तय हो गया है और कार्यकारी सभापति अवधेश नारायण सिंह के जरिए फिलहाल सदन चल रहा था, लेकिन अब 25 अगस्त को विधान परिषद के सभापति का चुनाव होना है और इसके लिए देवेश चंद्र ठाकुर के नाम पर मुहर लग गई है। 24 अगस्त को नॉमिनेशन करेंगे और 25 अगस्त को नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। देवेश चंद्र ठाकुर के अलावा और अन्य नामों की भी चर्चा थी, लेकिन आखिरकार नीतीश कुमार ने देवेश चंद्र ठाकुर के नाम पर मुहर लगा दी है और इसके साथ ही देवेश चंद्र ठाकुर को बधाई भी मिलने का सिलसिला शुरू हो गया है। बता दें कि देवेश चंद्र ठाकुर नीतीश सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं।